आपका स्वागत करते हैं RPR education YouTube channel पे। आज के इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे bihar tola sewak के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, बात करेंगे आई हुई न्यू न्यूज़ अपडेट 2020 के बारे में। तो आप लोग को बता दें, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पूरा देखिएगा, क्या न्यूज़ नोटिस आज निकल के आई है, आप लोग को पूरी जानकारी देंगे शॉर्टकट तरीके से। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब हमने न्यूज़ और नोटिस पे आ चुके हैं। तो आज ही का लेटेस्ट और ताज़ा अपडेट हिंदुस्तान पेपर के माध्यम से प्रकाशित होकर आ रही है। कुछ इस प्रकार से आप लोग देख पा रहे होंगे, जानकारी प्राप्त हो रही है कि प्रवासी परिवारों के बच्चों को अट्ठाईस हज़ार टोला सेवक स्कूल में जो है दाखिला कराएंगे। या फ्रेंड्स, जितने भी जो है प्रवासी मजदूर अभी बिहार में पहुंच रहे हैं अपने अपने घरों पे, उन सभी के जो है बच्चे को अब जो है टोला सेवक स्कूलों में नामांकन यानी कि दाखिला कराए जाएंगे। शिक्षा विभाग की ओर से ये रणनीति बनाई गई है और बच्चे को जो है नामांकन कराने की यहाँ पे मुहिम भी चलाई है। तो इसी के साथ आप लोग को बताना चाहेंगे कि अभी जो है तीस हज़ार पद जो है सृजित है शिक्षा सेवक के पूरे बिहार में। शिक्षा सेवक यानी कि जो हम लोग पहले जिसको जानते थे तामिली मरकज के नाम से, वो नाम चेंज होके ये शिक्षा सेवक कर दिया गया है। ये बहुत पहले ही हुआ है। तो अब आप लोग को बताना चाहेंगे, अभी जो है फिलहाल प्रदेश में जो है कुल तीस हज़ार पद सृजित है, जैसा कि अभी आप लोग को बताए, और उसके विरोध में करीब जो है अट्ठाईस हज़ार जो है शिक्षा सेवक कार्यरत है। तीस हज़ार में जो है अट्ठाईस हज़ार जो है शिक्षा सेवक कार्यरत है, यानी कि कुल जो है दो हज़ार पद रिक्त है। तो आज से पहले 2018 से, ठीक है, 2018-19 आप लोग का 20 अभी चल रही है, 2018 से टोला सेवक की वैकेंसीज की नोटिस न्यूज़ आती रही है, लेकिन वैकेंसी वैकेंसीज के लिए जो है अप्लाई अभी तक नहीं हुआ है। ठीक है, कुल जो है तीस हज़ार पदों पर, तीन हज़ार पदों पर बहाली होनी थी। ठीक है, अभी तक जो इस पर रोक लगी हुई है, इसकी आगे अभी तक कोई नोटिस नहीं दी गई है। लेकिन अभी जिस अनुसार आज नोटिस न्यूज़ निकल के आई है, उस अनुसार 2000 पद यहाँ पे रिक्त जो है देखा जा रहा है। तो आप लोग कहीं बताना चाहेंगे, हो सकता है कि आगे चल के जो अभी इलेक्शन सामने है, हो सकता है टोला सेवक के आप लोग का जो है भर्ती के लिए नोटिस जल्द आए। अब आगे सरकार के ऊपर निर्भर करती है कि टोला सेवक की आगे कब अपडेट आए। लेकिन आज की जो ये अपडेट थी, सबसे बड़ी अपडेट थी, जो कि स्टूडेंट के लिए थी, जो प्रवासी मजदूरों के बच्चे थे उनके लिए अपडेट थी, जो कि जानकारी देना आप लोग के लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट था, तो हमने आप लोग को जानकारी दिए दे दिए। इसी के साथ और एक जानकारी आप लोग को दे दे कि अभी जो है पहले भी किया जा रहा है कि बच्चे का जो है सरकारी स्कूल में बिना किसी कागजात के जो है नामांकन किया जाएगा, और छः वर्ष के बच्चे को जो है प्रथम क्लास में, सातवीं क्लास के बच्चे को दूसरी क्लास में जो है यहाँ पे दाखिला दिया जाएगा। इसी के साथ ये सारा काम जो सबसे पहले टोला सेवक किया जाएगा, टोला सेवक द्वारा किया जाएगा, यानी कि उनको जो है पहले यहाँ पे प्राथमिकता प्राथमिकता का जिम्मा जो है दिया गया है। तो ये थी आज की बड़ी अपडेट। आप लोग का क्या कहना है इस अपडेट से रिलेटेड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे की जो भी अपडेट आएगी टोला सेवक से जुड़ी आप लोग को इसी तरह वीडियो बना के सूचना देंगे। इस न्यूज़ नोटिस को डाउनलोड करने के लिए फेसबुक पेज में ज़रूर visit कीजिएगा। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं बिहार की और एक अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।